नमस्कार दोस्तों, मैं सरविन जांगिड़। दोस्तों, इस वीडियो को देखने से पहले आप स्क्रीन पर जो Divide दिख रहे हैं इनको सोल्व करें। अगर आपका आंसर बिल्कुल सही आता है तो ये वीडियो आपको देखने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखेंगे कि जब संख्याओं को Divide करते हैं तो जीरो व डेसिमल कब लगता है, ये जीरो और डेसिमल कैसे लगते हैं वो आज इस वीडियो में हम सीखेंगे। सबसे पहले हम सीखेंगे कि डेसिमल कब लगता है। दोस्तों, जब हम Divide करते हैं और सभी digit जब ख़त्म हो जाती हैं, हमारे पास में कोई भी न्यू digit ना हो, तब हम क्या लगाते हैं, डेसिमल लगाते हैं। एक एग्जाम्पल से हम समझते हैं, जैसे 312 को Divide करते हैं हम 9 से, तो बिल्कुल बेसिक से जब हम करेंगे इसको तो कितना होगा, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, इसको माइनस करते हैं, अब माइनस करेंगे कितना आएगा, 4। अब हम क्या करते हैं, नेक्स्ट digit लेंगे 42। अब फिर इसको Divide करेंगे कितने बार जाएगा, 4 टाइम, तो आ जाएगा 36। फिर इसमें माइनस करेंगे, फिर कितना बचेगा, 6। अब नेक्स्ट digit क्या है, इसमें कुछ भी नहीं है, यानी सभी digit क्या हो गई, ख़त्म हो गई। जब हमारे पास में कोई भी न्यू digit ना बचे तब हम क्या करेंगे, डेसिमल लगाएंगे। डेसिमल लगाकर नए digit 0 लेते हैं। तो दोस्तों, डेसिमल कब लगाते हैं, जब हमारे पास में कोई भी digit ना बचे, सभी digit क्या हो जाएं, ख़त्म हो जाएं, तब हम नई digit लेने के लिए क्या करेंगे, डेसिमल लगाएंगे और नए digit क्या लेंगे, 0। तो ये होगा डेसिमल का कॉन्सेप्ट। अब हम देखेंगे कि 0 कब लगाते हैं। जब हम नई digit लेते हैं तो नई digit लेने के बाद में उसको Divide करते हैं, और अगर Divide ना हो तो भाग टूट जाता है, हमने स्कूल में पढ़ा है। और भाग टूटने पर क्या लगाते हैं, 0। जैसे 1853 को Divide करना है 17 से, तो सबसे पहले 1 टाइम, तो 17 माइनस करें कितना, 1। अब नई digit क्या है, 5। अगर नई digit नहीं होती तो क्या करते, डेसिमल लगाते, जैसे हमने ऊपर लगाया है, लेकिन यहाँ पर नई digit है क्या है, 5। अब नई digit लेने के बाद में क्या करते हैं, Divide करते हैं। अब 15 को Divide करो 17 से, Divide होता है, नहीं होता। जब Divide ना हो तब भाग टूट जाता है, और भाग टूटने पर क्या लगाते हैं, 0। तो 0 कब लगाते हैं, जब न्यू digit लेते हैं, नई digit लेने पर भाग ना हो तो भाग टूट जाता है, और भाग टूटने पर क्या लगाते हैं, 0। अब क्या करेंगे, अगले digit ले लो 153, इसको Divide करेंगे 17 से, कितने बार जाएगा, 9 बार, तो ये 0। तो 0 कब लगाते हैं, जब हमारे पास में न्यू digit लेने के बाद में Divide ना हो, Divide करेंगे और Divide ना होगा तो क्या लगाएंगे, 0, क्योंकि भाग टूट जाता है। और डेसिमल कब लगाते हैं, जब हमारे पास में सभी digit ख़त्म हो जाती हैं, तो नए digit के लिए डेसिमल लगाते हैं, और नए digit क्या लेते हैं हमेशा, 0। अब हम एग्जाम्पल से सीखेंगे। पहला एग्जाम्पल है 21 को Divide करना है 2 से, तो सबसे पहले क्या करेंगे, एक बार जाएगा, तो टू वन जा टू, माइनस करेंगे कितना बचेगा? ज़ीरो। अब नेक्स्ट डिजिट क्या है? वन। नए डिजिट लेने के बाद में क्या करेंगे? डिवाइड करेंगे। एक को डिवाइड करेंगे दो से, डिवाइड होगा नहीं होगा। जब डिवाइड ना हो तो भाग टूट जाता है, और भाग टूटने पर क्या लगाते हैं? ज़ीरो ऊपर यहाँ पर। अब अगले डिजिट है क्या इसमें? अगले डिजिट नहीं है। जब नेक्स्ट डिजिट ना हो, सभी डिजिट खत्म हो जाते हैं, तो नए डिजिट लेने के लिए क्या करते हैं? डेसिमल लगाते हैं। अब नए डिजिट क्या लगाएंगे? ज़ीरो। अब इसको डिवाइड करेंगे, दस को डिवाइड करेंगे दो से तो कितने बार जाएगा? फाइव टाइम, तो यहाँ पर बचेगा ज़ीरो। इसका आंसर होगा दस पॉइंट पाँच। इकतीस को डिवाइड करना उनतीस से, तो सबसे पहले एक बार जाएगा उनतीस, माइनस करेंगे कितना बचेगा? दो। अब अगले डिजिट उतारो, अगले डिजिट है क्या इसमें? अगले डिजिट नहीं है। जब कोई भी डिजिट नहीं हो तो क्या करेंगे? डेसिमल लगाएंगे, और नए डिजिट क्या है? ज़ीरो। अब क्या बन गए? ट्वेंटी बन गया। अब बीस को डिवाइड करो उनतीस से, नई डिजिट लेने के बाद में जब डिवाइड नहीं होता है तो भाग टूट जाता है, और भाग टूटने पर क्या लगाते हैं? ज़ीरो, क्योंकि यहाँ पर बीस है वो उनतीस से डिवाइड नहीं होगा, तो यहाँ पर क्या लगेगा? ज़ीरो। अब नेक्स्ट अगले डिजिट इसमें उतार लेंगे ज़ीरो। अब क्या बन गया? दो सौ, टू हंड्रेड, और दो सौ को डिवाइड करेंगे उनतीस से, कितने बार जाएगा? सिक्स टाइम जाएगा ये, तो कितना हो जाएगा ये? वन सेवेंटी फोर। तो इसका आंसर होगा वन पॉइंट जीरो सिक्स। अब कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं। अगला एग्जाम्पल है इकतीस को डिवाइड करना है दो से, तो सबसे पहले एक बार, तो बचा है कितना? वन। अब अगले डिजिट उतारेंगे, अगले डिजिट क्या है? एक, तो क्या बन गया? ग्यारह। नए डिजिट लेने के बाद में डिवाइड करेंगे, तो ग्यारह को डिवाइड करेंगे दो से, कितने बार जाएगा? पाँच बार, तो कितना हो जाएगा? दस। फिर माइनस करेंगे कितना बचा? एक। अब अगले डिजिट उतारेंगे, अगले डिजिट है क्या इसमें? नहीं है। जब कोई भी डिजिट ना हो तो क्या करेंगे? दशमलव लगाएंगे, डेसिमल, और नए डिजिट क्या लेंगे? ज़ीरो। अब दस को डिवाइड करेंगे दो से तो पाँच बार, तो इसका आंसर होगा फिफ्टीन पॉइंट फाइव। लास्ट एग्जाम्पल है तेरह सौ ग्यारह को डिवाइड करना है तेरह से, कितने बार जाएगा? एक बार, तेरह, माइनस करेंगे कितना? ज़ीरो। अब अगले डिजिट उतारेंगे, अगले डिजिट क्या है? एक। नए डिजिट लेने के बाद में डिवाइड करेंगे, तो एक को डिवाइड करेंगे तेरह से, डिवाइड होगा? नहीं होगा। जब डिवाइड ना हो तो भाग टूट जाता है, और भाग टूटने पर क्या लगाते हैं? ज़ीरो। अब अगले डिजिट उतार लो इलेवन, फिर इसको डिवाइड करो। जब भी कोई नए डिजिट लेते हैं तो इसको डिवाइड करते हैं। अब नए डिजिट क्या ली? वन, कितना बन गया? इलेवन। इलेवन को फिर डिवाइड करो तेरह से, डिवाइड नहीं होगा, फिर भाग टूट गया, फिर क्या लगाएंगे? ज़ीरो। अब अगले डिजिट उतारो, अब अगले डिजिट है क्या इसमें? अगले डिजिट नहीं है। और जब भी कोई न्यू डिजिट ना हो तब नए डिजिट लेने के लिए क्या करते हैं? डेसिमल लगाते हैं। डेसिमल लगाने के बाद में आप नई डिजिट ले सकते हैं। अब क्या बन गया? एक सौ दस। एक सौ दस को डिवाइड करो तेरह से, कितनी बार जाएगा? आठ बार, कि थर्टीन इंटू एट होता है वन जीरो फोर।
तो सिक्स। अब आगे आप ऐसे निकाल सकते हो। अब जैसे डेसिमल लग चुका है, डेसिमल लगने के बाद में हम जीरो ले सकते हैं। सिक्सटी हो गया, सिक्सटी को डिवाइड करें थर्टीन से कितने बार जाएगा, फोर टाइम फिफ्टी टू। फिर आप माइनस करोगे फिर एट, फिर आप डेसिमल लग चुका है दोबारा जीरो लगा सकते हो, कितने बार जाएगा, सिक्स टाइम, थर्टीन इंटू सिक्स होता है सेवेंटी एट। ऐसे आप आगे निकाल सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you so much.